वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the Art Of Living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका स्वागत है। पिछले चर्चा को आगे बढ़ाते हुए महर्षि वशिष्ठ जी ने कहा, हे राम, इस संबंध में मुझे देवताओं के जो गुरु है उनका पुत्र कच, उसके एक प्रेरक गीत का स्मरण हो गया है। देवताओं के जो गुरु है उनका नाम था बृहस्पति, गुरु जिनको कहते हैं। उनका एक पुत्र था, उसका नाम था कच। वो बहुत ही ज्ञानी, आत्मज्ञानी था। उसके द्वारा प्रेरित, उसके द्वारा लिखा हुआ एक गीत महर्षि वशिष्ठ जी को याद आ रहा है, वो राम को वह बता रहे हैं। कच आत्मज्ञान में स्थित था, मेरु पर्वत की कंदरा में रहता था और उसे उच्च ज्ञान प्राप्त था। पंच तत्वों के किसी पदार्थ का आकर्षण उसे विचलित नहीं करता था। ये लक्षण है आत्मज्ञानी का कि कोई भी तत्व, पंच तत्व से बना हुआ कोई भी पदार्थ उसे विचलित नहीं करता। निराशा के बहाने से कच ने सार्थक गीत सुनाया था, वह सुनो। कच ने कहा, मैं क्या करूं, कहां जाऊं, किसको पकड़ूं, किसको छोड़ूं? इस संपूर्ण संसार में एक ही आत्मा परिव्याप्त है। आत्मा ही सुख है, आत्मा ही दुख है। सभी इच्छाएं पूर्णता शून्य है। अतः जो कुछ है आत्मा ही है। मैं सभी वेदनाओं से मुक्त हूं। शरीर के अंदर, शरीर के बाहर, शरीर के ऊपर, शरीर के नीचे, यहां वहां सब जगह आत्मा और केवल आत्मा ही है। आत्मा से भिन्न कुछ और नहीं। आत्मा हर जगह है और हर पदार्थ के रूप में स्थित है। मैं आत्मा के रूप में आत्मा में स्थित हूं। जैसे सब कुछ अस्तित्वहीन है, मैं भी अस्तित्ववान हूं।
<coughs> हर जगह यही वास्तविकता है। मैं पूर्ण हूं, मैं आत्मानंद हूं, मैं ही इस ब्रह्मांड रूपी सागर में व्याप्त हूं। कितनी सुंदर अनुभूति आत्मा के प्रति। आत्मा ही सर्वत्र है, सर्वव्याप्त है, उसके बगैर कुछ नहीं है। इस शरीर के ऊपर हूं, नीचे हूं, बाहर हूं, भीतर हूं, सब जगह हूं। क्या है वो? उस ब्रह्मन की बात हो रही है, उस आत्मा की बात हो रही है, और वो उसी आत्मा में स्थित है। उसका गाना ऐसे था, वह पवित्र ओम शब्द का उच्चारण ऐसे करता था जैसे घंटे का अनुवाद हो रहा हो। उसने अपने पूर्ण अस्तित्व को पवित्र ध्वनि में उड़ेल दिया था। ओम का ध्वनि वो करते रहता था। उस ओम ध्वनि का भी उच्चारण ऐसे होता था जैसे कोई घंटा का नाद हो रहा हो, उस प्रकार। न वह किसी पदार्थ के अंदर था, न किसी पदार्थ के बाहर। वह ऋषि पूर्ण रूप से आत्मा में निमग्न होकर पर्वत कंदरा में रहता था। वह आत्मा में स्थित होकर पर्वतों में जो गुफाएं होती है उसमें रहता था। राम ने पूछा, जब सभी धारणाओं को नष्ट करके मन सृष्टिकर्ता की स्थिति प्राप्त कर लेता है तो फिर उस संसार की धारणा उत्पन्न होने का क्या कारण है? वशिष्ठ जी ने कहा, हे राम, असीम चेतना के गर्भ से उत्पन्न प्रथम सृष्टिकर्ता ने ब्रह्मा शब्द का उच्चारण किया, इसलिए वह सृष्टिकर्ता ब्रह्मा के नाम से जाना गया। वो सृष्टिकर्ता ने ब्रह्मा शब्द का उच्चारण किया या धारणा की तो वह ब्रह्मा बन गया। इस सृष्टिकर्ता ने पहली धारणा प्रकाश की हुई, प्रकाश अस्तित्व में आ गया। इस सृष्टिकर्ता में प्रकाश की धारणा कल्पना आई, प्रकाश अस्तित्व में आ गया। उस प्रकाश में उसने अपने ब्रह्मांडीय शरीर को देखा तो वह भी अस्तित्व में आ गया, ठीक वैसे ही जैसे सूर्य के चमचमाते प्रकाश से नानाविध पदार्थ आकाश में अस्तित्व प्राप्त करते हैं।
सूरज के प्रकाश में कभी आपने देखा है ऐसे धूली कण जैसे ऐसे कुछ तो भी ऐसे चमचमाता हुआ दिखाई देता है? आसमान में कभी देखना आप ऊपर ऐसे दिखता है कुछ ऐसे चमचमाता है क्या, महसूस होता है ऐसे? तो उसी प्रकार यह ब्रह्मांड अस्तित्व में आया। उसके अनंत स्फुल्लिंगों के रूप में उस प्रकाश का चिंतन किया। इन सभी स्फुल्लिंगों ने नानाविध पदार्थों का रूप ले लिया। सब मन में चल रहा है, जैसे मन में धारणा उत्पन्न हो रही है वो सब अस्तित्व में आ रहा है। हमारे जीवन का भी यही रहस्य है। जो जो धारणा के स्तर पे उत्पन्न होता है उसके ऊपर हम गौर करते हैं, वह सारी चीजें आहिस्ते आहिस्ते जीवन में अस्तित्व में आने लगती है। जो कुछ इस ब्रह्मा ने आरंभ में उत्पन्न किया वह आज भी दिखाई देता है। अपने विचार शक्ति से इस ब्रह्मांड का सृजन करने के बाद सृष्टिकर्ता ने अपने आत्मा में ध्यान करते हुए विश्राम किया। तब से सृष्ट जीवों का जिन जिन पदार्थों से संपर्क हुआ उनकी विशेषताएं ग्रहण करते चले गए। अच्छाई से संपर्क होने पर अच्छे होते और संसार से जुड़े हुए सांसारिक हो गए। इसी प्रकार जीव दृश्य संसार से बंध गया या फिर मुक्त हो गया। कितना सुंदर है देखो, हम जिस चीज से जुड़ते हैं वैसे बनने लगते हैं। ज्ञान के साथ जुड़ोगे तो ज्ञानी बनोगे, मूर्खता के साथ अज्ञान के साथ जुड़ोगे तो अज्ञानी बनोगे, मुक्ति के साथ जुड़ोगे तो मुक्त हो जाओगे, बंधन के साथ जुड़ोगे तो बंधन में चले जाओगे। तो ये जीव जिस चीजों के साथ जुड़ते गए वैसे बनते गए। आज के इस एपिसोड में भी एक बहुत सुंदर रहस्य महर्षि जी बता रहे हैं। हमें तय करना है किसके साथ जुड़ना है, क्योंकि जिसके साथ जुड़ोगे वैसे बन जाओगे। आज के एपिसोड में इतना ही, कल के एपिसोड में देखेंगे और महर्षि वशिष्ठ जी क्या कह रहे हैं। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।